आप सभी लोगों का मेरे वाइटी चैनल मिशन कोशिज पे हार्दे कभिनन नन और बहुत-बहुत स्वागत प्यारे बच्चों वीडियो में जो आप वर्क्षीट देख पारे होंगे ये वीडियो है क्लास एर सब्जक मैथ्स वर्क्षीट नम्मारेट माद आगस्त के लिए प्यारे बच्चों वीडियो को आप शुरू से अन तक देखते रहीगा पिछली वीडियो में वर्क्षीट में परिमाप की जानकारी दी जा चुकी है आज बढ़ेंगे हम वर्क्षीट में छेतर फल के बारे में आएए चलते हैं वर्क्षीट की ओर आप देख पारे होंगे इधर नीचे कुछ इस्तित्याद दी हुई है उन पर विचार किजिए फर्स्ट पे है पांच मीटर चोड़े वू तीन मीटर लंबे आंगन में सिमेंट का फर्स डालना है शेकेंड है चार मीटर लंबे वू तीन मीटर चोड़े कमरे के फर्स को पूरा ढखते हुए कार्पेट बिचाना है घर के सामने के 6 मीटर भुजा वाले वर्गाकार चेतर में घास लगानी है उपरोगत उदारणों में दी गई सीमा के अंतरगर समस्च चेतर में कुछ न कुछ कार्य करना है दी गई सीमा के अंतरगर समस्च चेतर की माप को ही चेतर फल कहते अतो उपर के उधारण में हमें छेतरफल ग्यात करना होगा जानते समझते हैं छेतरफल क्या है पिछली वीडियो में आयत का छेतरफल परिमाप, वर का परिमाप और तिर्बुज के परिमाप के बारे में या परिमीटर जिसे कहते हैं कि विस्तित जानकारी और उसे सम्मंदित प्रश्णों को हल किया जा चुका है आज है छेतरफल, छेतरफल किसे कहते हैं? आओ, जानते हैं इसे प्यारे बच्चों, स्क्रीन पे जो आप फीगाड देख रहे हैं, यह जो मैंने ड्रॉक करा है यह मान के चुले, यह आईताकार के हमारे पास आंगन है अब इसमें परिमाप कहा हैं और छेतरफल किस अस्तान पी है? या परिमाप और छेतरफल में क्या अंतर है? परिमाप, देखे प्यारे बच्चों, जो बहारी बहार की माप है यहां देख पारी हूंगे आप एक शिरे, एक बिंदु से शोरू करते हुए जैसे बिंदू है यहां से इधार यह, बी बिंदु तक, बी से नीचे सी बिंदु तक, सी से डी तक और डी से पुन्हों ए बिंदु तक किलियर ये बाहर बार जो हम चले या आप अपने कहां से चले घर से चले और इस इन अस्तानों से हो करके आप पुनों कहां पहुंच के सीधे अपने घर तो जितनी दूरी आपने तै की इस दूरी को हम कहेंगे परिमार या हमने इस बाहर ही बाहर क्या करना है तारबाड करनी है इसके बाहरी अरिया पर बाहरी किनारों पर तो ये हुआ इसका पैरी मीटर अब चेत रफल क्या होगा इस में ये हुआ परिमार पैरी मीटर बाहरी बाहर अब यहां शुरू करें चलना यहाँ इधार इधार इस तरह से तो जितने दूरी हमने तैकी चाय मीटर में करी चाय किलो मीटर में करी तो जितने दूरी हमने तैकी कुल दूरी कहलाएगा उसका परिमाप क्लियर हो गया, अब 6 तरफल क्या है, जानते हैं यह फिगर ड्रॉ करा मैंने यहाँ पर अब आप लोग देखेंगे से ध्यान से देखिएगा छेतर फल होता है को हम सबसे पहले इंग्लिश में कहते हैं एरिया क्या हुआ प्यारे बच्चो एरिया कहते है अब ये हमारे पास क्या है फर्स है आयताकार फर्स इस पे हमने क्या लगाने है जैसे टाइल लगानी है या आंगन है हमारा उसमें घास हुगानी है फुलवारी करनी है तो जो अंदर का इस पेस है हमारा ये अंदर ये कहलाएगा प्यारे बच्चो इसका क्या छेतर फल क्या कहलाएगा ये जगव ये स्तांट जहां अभी तक खाली दिख रहा था आपको अब मैंने इससे क्या कर दिया है कलर कर दिया इस पर यह रंगीन हो गए यह देख पारे होंगा मैंने इससे रेट कलर से फिल कर दिया है पूरा जो खाली था अभी तक वो मैंने इससे क्या कर दिया है रेट कलर से भर दिया है अब जो यह अंदर का स्पेस है हमारा यही कहलाता है प्यारे बच्चो छेत्र फल अंदर-अंदर की माप इसमें हम कुछ भी लगा सकते हैं यह कहला है आप समाज़के होंगे परिमा बहर-बहर की माप और छेत्र फल अंदर चलते हैं आगे वक्सीट की ओर यतना के लिए समझ गया आप देखें यहां पर गद्विदी रिखिया है चार्ट पेपर पर दो समते लिए छेत्र ए वबी का निर्मान कीजिए देखो यहां पर एक आहिताकार कोई चित्र बना हुआ है यह और यहां पर बना है श्क्वायर से में वर्गा कर अब इसकी देखें आपने ऐसे ही क्या करना है पेपर पे यह कागस भी बनाना है इसकी लंबाई दे रिखिया है चार सेंटी मीटर और चोड़ाई दे रिखिया है तीन सेंटी मीटर और जो यह अलग सदी रिखा है यह एक बीस में देख रहे होंगा आप एक सेंटी मीटर लंबाई और एक सेंटी मीटर चोड़ाई, तो हमें जानकारी होनी चाहिए प्यारे बच्छो, कि वर्ग में क्या होता है, लंबाई चोड़ाई क्या होती है, बराबर समान, चारों बुझाएं, बराबर, तो एक सेंटीमीटर स्क्वार का कहिए ये फीगर दी रखा यहां पर अब वो कह रहा है कि इस एक सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर के कितने खाने या कितने बॉक्स या डिबे इस तीन और चार सेंटीमीटर में फिटाएंगे किलियर अब क्या किरेंगे हम इसे फूत्र से नहीं पहले समझते हैं फीगर के माध्यम से चित्र के माध्यम से इसे समझते हैं अब देखें यहाँ पे चार सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर लंबाई और तीन सेंटीमीटर चोड़ाई का क्या बनाया मैंने आयताकार होर्स बनाया मैंने और यहां पर बनाया एक वर्ग सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर इसकी लंबाई और एक सेंटीमीटर इसकी चोड़ाई तो क्या हो गए ये एक वर्ग सेंटीमीटर या इसे कहेंगे एक सेंटीमीटर स्क्वायर दो लगा देंगे उपर से अब पहले हम क्या करेंगे इस चार सेंटीमीटर लंबाई को एक एक सेंटीमीटर के कितने भागों में विवाजित करेंगे चार भागों में ठीक अब चोड़ाई को कितने भागों में व्यवक्त करेंगे तीन बराबर भागों में देख लिए अब देखिए गिंते इनको कितने एक सेंटीमीटर स्क्वाइर के कितने खाने या बॉक्स बने आप देखो ये चार बढ़ गया है एक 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 चार सेंटीमीटर एक एक सेंटीमीटर में डिवाइड हो गया और चोड़ाई जो तीन सेंटीमीटर थी इसकी ये भी एक एक में क्या हो गई डिवाइड हो गई है अब गिनना हो इने एक दो तीन चार पांच कितने खाने बने एक सेंटीमीटर स्क्वाइर के 12 कितने 12 बॉक्स बने वे तो किलिया रोगे यह चोटे अब दीखी यहां पर इंट्रेस्टिंग यह है कि एक सेंटीमीटर स्क्वाइर का कितने बॉक्स इसे आयताकार फर्स या आंगन में फिट हो रहे हैं तो कितने 12 डिबे एक सेंटीमीटर स्क्वाइर के इसमें फिट होंगे किलियर अभी हमने सूत रिपे ने गए इसके कि आयत का 6 तरफल कैसे निकलता है वार का 6 तरफल कैसे निकलता है फॉर्मुले से नहीं अभी हम इसे प्रैक्टिकली हल करेंगे क्लियर हो गया मिटाते हैं फिर आगे बढ़ते हैं अब यही चीज आपके कार्य पत्रक में भी दिया हुआ है देखो छेत्र बी का छेत्र फल एक वर्ग सेंटिमीटर है जो मैंने बताया था यह बी वाले फिगर दिखी और बी वाले को उठाकर ए छेत्र पर बारी बारी पर इस परकार रखे कि छेत्र ए का कोई कोणा या भाग छूटे नहीं इसको आपने पढ़ना है बढ़ते हैं आगे अब आपके लिए यह रहा एक और प्रश्ण पांच सेंटिमीटर लंबा और तीन सेंटिमीटर चोड़ा गत्ता या चार्ट का आयता का टुकड़ा लीजिए उसका छेत्र पर पूर्व गत्तिविदी में दिये गिए छेत्र भी से ग्याद कीजिए तथा इसकी तूलना लंबाई चोड़ाई को गुणा करके करिए अब देखते ही से कैसे हल करना है पांच सेंटिमीटर लंबा इसकी लेंध होगी फाइब सेंटिमीटर और ब्रैथ होगी तेंटिमीटर ये मैंने ड्रोक किया है क्या लिखेंगे लेंध लिखेंगे फाइब सेंटिमीटर और जो ब्रैथ होगी इसकी ये होगी चोड़ाई कितनी तेंटिमीटर के लिए अब पांच सेंटीमीटर को हम क्या करेंगे एक एक सेंटीमीटर के पांच भागों में डिवाइड करेंगे एक एक सेंटीमीटर हम क्या करेंगे से दो तीन एक तो आप लोग सही से बनाईए दो पांच भागों में क्या हो गए यह एक-एक सेंटीमीटर के एक सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर सेंटीमीटर आप लिखते जाएंगे इसमें एक-एक सेंटीमीटर लंबाई को किसमें बार दी हमने एक एक सेंटीमेटर अब चोड़ाई जो ब्रेथ है हमारी तीन सेंटीमेटर इसके भी हम एक एक सेंटीमेटर पर क्या करेंगे तीन भागों में बाढ़ देंगे पूरी चोड़ाई को अब गिनिये इनको अब हमें क्या करना है इस एक वर्ग सेंटीमीटर का जो एरिया है हमारे पास ठीक है ना उसको हमने क्या करना है इस पांच सेंटीमीटर लंबे और तीन सेंटिमीटर चोड़े आयताकार फेत्र में क्या करना है फिट करना है एक सेंटिमीटर और एक सेंटिमीटर तो यह वा एक वर्ग सेंटिमीटर स्क्वार आप देखें गिने इनको एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तीरह चोड़ और पंदरह तो कितने खाने बने पहले पंदरह खाने तो यह एक वर्ग सेंटिमीटर के कितने टुकडे या कितने भाग इस तीन गुणा पांच सेंटिमीटर के एरिया में फिट आएंगे तो कितने थिप्टीन अब वो गुणा करके भी देखेंगे तो पांच सेंटिमीटर लंबाई ए गुणा तीन सेंटिमीटर चोड़ाई पांस का गोणा तीन से करा कितना हुआ पांस ती है पंदरा और सेंटी मीटर और सेंटी मीटर का गोणा हुआ तो यह हुआ वर्ग सेंटी मीटर या सेंटी मीटर स्क्वाइर फिप्टीन सेंटी मीटर स्क्वाइर या पंदरा वर्ग सेंटी मीटर ओके मिटाते फिर आगे बढ़ते आब आए हम इसके जो निश्कार से निकला आयत का छेत्र फल अब फॉर्मूला बना इसका वो बना आयत का छेत्र फल area of rectangle area of rectangle क्या होता है आयत की लंबाई गुना आयत की चोड़ाई अब हमारे पास सूत्र निकल के आगया फॉर्मूला तो हम लिखेंगे आयत का अगर क्या निकलना हमको छेत्र फल निकलना है भै area निकलना है तो उसके लिए सूत्र है लम्बाई गुणा चोड़ाई ओके इसको अगर हम इंग्लिश में लिखेंगे तो एरिया ओफ रेक्टेंगल इसका स्टू L इंटू B लेंथ और ब्रेथ L मतलब लेंथ और B मतलब ब्रेथ तो एरिया ओफ रेक्टेंगल आयत का छेत्र फल बराबर क्या होता है जो आयत की जो लम्बाई दी होगी चाहिए वो मिली मीटर में दी होगी तो वो यूनिट हो जाएगी उसकी सेंटी मीटर में दी होगी तो सेंटी मीटर हो जाएगे स्क्वेर अगर मीटर में होगा तो मीटर स्क्वेर किलो मीटर में होगा तो किलो मीटर का स्क्वेर लग जाएगा वो यूनिट या जो दी गई इकाई होगी उसपे निर्वर करेगा तो आयत का छेत्र फल के लिए जो फॉर्मला है सूत्र बना वो बना लंबाई गुणा चोड़ाई अब इसी तरों आप देखेंगे यहां दे रखा है वर्ग का छेत्र फल वर्ग का छेत्र फल बराबर वर्ग की भुजा का वर्ग और इकाई जो इसमें यूनिट दी होगी देखिए जानते से अगर हमें वर्ग का छेतर पल निकालना है प्यारे बच्चो तो वर्ग का छेतर पल होता है भुजा गुणा भुजा भुजा गुणा भुजा अब जब भुजा गुणा भुजा होगा तो यह भुगा भुजा का वर्ग भुजा का वर्ग ओके इंग्लिश में कहेंगे area of square is caused to A square मतलब side into side है ना भुजा गुणा भुजा तो भुजा का वर्ग हो जाए गई भुजा का वर्ग अब इससे सम्मंदित हम प्रश्णों को यहां देखेंगे और हल करेंगे देखो छेतिरपाल से सम्मंदित प्रश्ण यह रहा आपके लिए पहला प्रश्ण एक आयताकार आंगान जिसकी लंबाई 15 मीटर वो चोड़ाई 6 मीटर है मैं फर्ष डालना है यदि फर्ष डालने का खर्च इक आयताकार आंगन है और उसमें क्या डालना है फर्ष डालना है तो हमको उसका ससे पहले क्या निकालना है छेत्र फल एरिया ज्यात करना पड़ेगा तो देखिए आंगन का छेत्र फल बराबर क्या होता है आंगन की लंबाई गुणा आंगन की चोड़ाई आंगन की मीटर गुणा 6 मीटर करेंगे यहां पर तो यह आज आएगा 156 के 90 और मीटर मीटर का गुणा हो तो यह आए मीटर स्क्वायर या वर्ग मीटर हम जिसे कह सकते हैं अब एक वर्ग मीटर एक वर्ग मीटर का जो खर्च आ रहा है फर्स डालने में वह आ रहा है प्यारे बच्चों 100 रुपीए कितने 100 रुपीज तो अब टोटल एरिया कितना है हमारा वह आया 90 मीटर स्क्वायर ठीक तो हम क्या करेंगे 90 वर्ग मीटर में फर्स डालने का जो खर्च आएगा वह हम लिखेंगे 100 इन्टू 90 वर्ग मीटर ठीक अब ये 100 का गुणा हम 9 से करेंगे तो 100 का गुणा 9 से किया 900 आया और एक 0 जो यहां पर है उसको हम इसके आगे लिख देंगे तो यह आया 9,000 रुपीज 9,000 रुपी का क्या आएगा प्यारे बचो फर्स डालने पर कुल खर्चा आएगा 9,000 रुपीज किलियर मिटाते फिर आगे बढ़ेंगे आप देखिए इसमें एक वर्गाकार खेत में जिसकी भुजा 20 मीटर है एक बगीचा विक्सित करना है एसी रुपीज परती वर्ग मीटर की दर से इस बगीचे को विक्सित करने का विया क्या होगा यह रहा आपके लिए अगला प्राश्ण पहले हम इसे समझते हैं सबसे पहले हम बनाएंगे वर्गाका खेत बनाएंगे वर्गाका खेत अब जहाँ पर वर्गाका खेत आएगा फरस आएगा कमरा आएगा वहाँ पर देखो बहाँ एक ही भुजा दी होगी तो यह समझ लें लंबाई और चोड़ाई क्या होती है वर्ग में बराबर होती है तो कितनी देरी की है एक भुजा 20 मीटर मतलब उसकी लंबाई कितनी है 20 मीटर और उसकी चोड़ाई भी माने कितनी 20 मीटर होगी क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएं क्या होती है बराबर होती है तो लंबाई भी 20 मीटर और चोड़ाई भी 20 मीटर और वर्ग का जो छेतर फल निकलता है प्यारे वच्चो क्या होता है वो फर्मुला भुजा गुणा भुजा ओके या भुजा का वर्ग ठीक आप देखिए आप भुजा का वर्ग तो एक भुजा है बीस मीटर और गुणा बीस मीटर तो कितना हो जाएगा ये दो दूनी चार और कितने जूरो हैं दो जीरो तो 400 और मीटर मीटर का गुणा हुआ ये हुआ मीटर स्क्वायर तो 400 मीटर स्क्वायर या 400 वर्ग मीटर जिसे हम कह सकते हैं क्या है उसका छेत्र फल आया किसका किसका भई जो हमने क्या करना है निर्मान करना है जिसका हमको भगीचे का तो उसका क्या आगया छेत्र फल कितने आया 400 वर्ग मीटर कितना है 400 मीटर स्क्वायर अब प्रश्ण में यह लिखा है कि प्रति वर्ग मतलब एक वर्ग मीटर जो खर्चा है वो आ रहा है कितने रूपिये? 80 रूपिये वही कितने रूपिये? 80 रूपिये इसलिए कितना है? 400 वर्ग मीटर का खर्चा कितना आएगा? तो हम लिखेंगे 400 गुणा 80 ठीक है? आड़ चो को 32 जीरो कितने है? टू जीरो 400 पे है और एक जीरो किस पे है? यह टी पे है तो यह हो जाएगा कितना? 32 रूपिये का खर्चा आएगा कितना? 32 जार का खर्चा खर्चा आएगा किलियर मिटाते हैं भी रागे बढ़ते हैं अब इसी तरो आपने प्यारे बच्चो इन प्रश्णों को आगे हल करते रहने हैं एक कमरे के फर्च की लंबाई 4 मीटर वो चोड़ाई 3 मीटर है तो फर्च का छेतिरपल ग्याद कीजे यदि फर्च डालने की दर मतलब उस पे खर्चा आ रहा है 120 रुपे परति वार्ग मीटर तो फर्च डालने का कुल भी है ग्याद कीजे आप लोग भी प्रयास कीजे हल करने की कोशिच कीजे और मैं समाजता हूँ आप इसे आसानी से हल कर सकते हैं ये क्या है प्यारे बच्चो आयताकर क्या है फर्स है हमारा जिसकी लंबाई कितनी दे रखी है चार मीटर और चोड़ाई दे रखी है तीन मीटर है ओके तो इसका छेतर फल हम आसानी से निकाल सकते हैं आयत का छेतर फल लंबाई गुणा चोड़ाई से निकालेंगे आप तो लंबाई है चार मीटर गुणा तीन मीटर या जाएगा बारा वर्ग मीटर ओके अब जब एक वर्ग मीटर का खर्चा आ रहा है कितना 120 रिपे तो आप आसानी से बारा का उससे गुणा करेंगे तो जितना आएगा वो आप लोग लिखेंगे और वो उसका कर्चा आ जाएगा मिटाते हैं इसी तरह प्यारे बच्चों आपने ये वाला भी निकालना है तीसरा वाला प्रस्ट बहुत ही आसान है 22 मीटर भुजा वाले वर्गाकार खेत में घास बिचानी ये घास बिचाने का भी है 100 रिपे परती वर्ग मीटर हो तो कुल भी हो ही एक क्या बनाना है अपने वर्गाकार खेत ये बन गया अब इसकी एक भुजा के लंबाई कितनी है 22 मीटर तो चोड़ाई भी कितनी होगी प्यारे बच्चों 22 मीटर अब आप फॉर्मूले में रखेंगे वर्ग का खेतर फल भुजा गुणा भुजा तो 22 मीटर गुणा 22 मीटर जितना आएगा यहां लिखेंगे वो मीटर स्क्य प्यार में आजाएगा अब खर्चा एक वर्ग मीटर का खर्चा है 100 रिपे तो जितना आया छेतर फल उससे उसका मैल्टिपल करेंगे गुणा करेंगे वो उसका कुल ब्याय आजाएगा अशा करता हूं आप वक्षीट को हल कर सकते हैं कर पाएंगे इसी के साथ आज के लि मिलेंगे तब तके लिए बाए बच्चो